गाइज अगर आपके पास एक शिप है और आप यूरोप में फंस गए और आपको जल्दी से जल्दी इंडिया आना है, तो आप ज-, इंडिया जल्दी आने के लिए कौन सा रूट पकड़ोगे? तो आप सभी लोग को पता है कि मैं ये क्वेश्चन क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि Suez Canal की यहाँ पर बात हो रही है और आप सभी लोग जान रहे हैं कि Suez Canal पे हो क्या गया है। एक बहुत बड़ी विशाल शिप जो है वो Suez Canal पर आकर फंस गई है, जिसके कारण बहुत दिक्कतें आ रही हैं, राइट। ट्रेड हैम्पर हो गया है, तेल के प्राइसेस, क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है वो बढ़ गए हैं, बहुत पूरे दुनिया भर का ट्रेड जो है वो उसमें हम लोग को, अ, गड़बड़ देखने को मिल रही है और बहुत बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हो रहा है। तो देखो, आपको अगर मेडिटेरेनियन सी पे, सी पे अपनी शिप उतारनी है यूरोप से, फिर शिप उतारोगे आप, फिर कहाँ जाओगे? फिर शिप उतारने के बाद आप देखोगे पोर्ट सैड को। किसको देखोगे? Port Said. और वहां से मोड़ोगे अपनी शिप को एक नहर की तरफ, और ये जो नहर है वो है Suez Canal. बीच में यहाँ पर आपको जो है वो एक लेक दिखाई देगी, तिमसाह लेक। तो याद रखना तिमसाह लेक कहाँ पर है, तो ये वाली लोकेशन आप ध्यान में रखना। फिर आप आगे बढ़ोगे तो आपको एक और लेक दिखाई देगी, क्या नाम है इस लेक का? ग्रेट बिटर लेक, ठीक है। फिर आप आगे बढ़ते चलोगे और आप फिर निकलोगे Suez Canal के बाहर, और फिर जैसे ही आप बाहर निकलोगे तो आपको क्या दिखाई देगा? आपको स्विस गल्फ दिखाई देगा। और आप स्विस गल्फ पे होते हुए जाओगे, राइट, स्विस गल्फ से होकर आप गुजरोगे, फिर आपको रेड सी दिखाई देगी। क्या दिखाई देगी? रेड सी। रेड सी पे आप अपनी शिप डालोगे। रेड सी के आजू बाजू देखो आप सऊदी अरेबिया आपको दिखाई दे, दे रही है, राइट। आप आगे बढ़ते चलोगे, फिर आपको आगे बढ़ने बढ़ते बढ़ते फिर आपको गल्फ ऑफ एडन दिखाई देगा, सोमालिया के जस्ट बगल में गल्फ ऑफ एडन। और गल्फ ऑफ एडन से आप निकलोगे और फिर आप पहुंचोगे अरेबियन सी पे, और आप मुंबई पहुंच जाओगे या जहां पर भी आपको पहुंचना है इंडिया में, राइट, वहां चले जाओगे आप, राइट। तो ये इस प्रकार का मैंने आपको क्यों बताया मैप के रूट को, क्योंकि आपसे रेड सी के बारे में पूछा जा सकता है, गल्फ ऑफ एडन के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। ये जो लेक है, क्योंकि सभी लोग पढ़ रहे हैं Suez Canal के बारे में, Suez Canal के फैक्ट सभी लोग रट रहे हैं, यूपीएससी आपसे ग्रेट बिटर लेक पूछ लेगी कि बताओ ग्रेट बिटर लेक कहाँ पर है। यूपीएस, यूपीएससी आपसे पूछ लेगी इस लेक के बारे में, राइट, तिमसाह लेक, तो आपको तिमसाह लेक के बारे में पता होना चाहिए। पोर्ट सैड कहाँ पर है ये पूछ लेगी यूपीएससी आपसे, राइट। या फिर इस ऑर्डर में अरेंज करो, पोर्ट सैड दे देगी, तिमसा लेक दे देगी, गल्फ ऑफ, अ, स्विस दे देगी, राइट, आपको गल्फ ऑफ एडन दे देगी, राइट। तो आपको फिर जो है वो इस तरीके से इस ऑर्डर में जो है वो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। यही होती है सिविल सर्विसेज की तैयारी।
लोग शिप के बारे में पता कर रहे हैं, शिप के नाम को रट रहे हैं, ये सब थोड़ा ना पूछेगी यूपीएससी, और पूछ भी लेगी तो नाम भी बता देते हैं आपको। तो एक बड़ी सी कार्गो शिप फंस गई है जिसका नाम है एवर गिवन। अब आप बोलोगे सर हर जगह मीम्स में और यहाँ पे वहां पे एवरग्रीन एवरग्रीन चल रहा है, आप एवर गिवन बता रहे हो। आपको बता दें एवर गिवन शिप का नाम है, एवरग्रीन उस पर जो लिखा हुआ है वो भी उसके एक किसी जो है वो पार्टनर का नाम है, पार्टनर कंपनी का नाम है, बट एक्चुअल में शिप का जो नाम है वो है एवर गिवन, ध्यान रखना, राइट। एवर गिवन नामक एक बड़ा मालवाहक जहाज, कार्गो शिप जो है वो यहां पर Suez Canal पे फंस गया है। फंसने का कारण खराब मौसम बताया गया है, उसको सही से दिखाई नहीं दिया, बहुत तेज हवा चल रही थी, इसके कारण से ये दुर्घटना हो गई है, राइट। और बहुत ही बड़ा जैम जो है वो यहाँ पर क्रिएट हो गया है, ना कोई शिप आ पा रही है ना कोई शिप जा पा रही है, फंस गया पूरा, तिरछा फंसा हुआ है। आ, मुझे आपको फोटो दिखाने की जरूरत नहीं क्योंकि आप लोग सभी लोग देख चुके हैं, राइट। और, और अभी भी जो नहीं देखे हैं तो थोड़ा कभी-कभी पढ़ाई से हटकर थोड़ा सा एक बार इधर उधर की न्यूज़ भी देख लिया करो, क्योंकि मैं जो चीज़ आपको यहाँ पर कंटेंट प्रोवाइड कराता हूँ वो माना थोड़ा सा लेट आपको मिलता है, बट उस कंटेंट से रिलेटेड हर एक चीज़ जो है वो मैं यहाँ पर आपकी प्रोवाइड कराता हूँ, क्योंकि यहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज़ देने का मेरा कोई वो नहीं है, राइट, कि आपको सबसे पहले न्यूज़ दूँ, ब्रेकिंग न्यूज़ दूँ, क्योंकि आप ब्रेकिंग न्यूज़ की तैयारी नहीं कर रहे हो या फिर आप कोई आम आम आदमी नहीं हो, कॉमन मैन नहीं हो, आप तैयारी कर रहे हो सिविल सर्विसेज की, ब्यूरोक्रेट बनने की, तो आपको एक टॉपिक की 360 अप्रोच जो है वो बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। तो इसलिए मैं सोचता हूँ कि कुछ से रिलेटेड कुछ और न्यूज़ आ रही है या कुछ और कॉन्टेंट आ रहा है तो उसको एडअप करके फिर आपको फाइनल मसाला दूँ। तो ये मेरा उद्देश्य होता है पढ़ाने का। और वैसे भी आपकी ये वाली जो क्लास है, मैं मैं मानता ही नहीं कि कोई ये डेली न्यूज़ एनालिसिस की क्लास है, ये तो current affairs की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है आपकी, राइट। और ये क्लास है, राइट, ये लेक्चर है आपका, ना कि ब्रेकिंग न्यूज का कंटेंट, राइट। तो ये चीज भी थोड़ा ध्यान रख के चलो कि कई बार स्टूडेंट मुझसे बोलते हैं कि सर ये वाली न्यूज आ गई है बट अभी आपने कवर नहीं करा है, थोड़ा सब्र रखा करो यहाँ पर, क्योंकि आप सभी लोग जानते हो कि वही टॉपिक वही न्यूज मैं कवर कराता हूँ जो कि आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। और इसका प्रूफ भी देता हूँ, जो बच्चे नए जुड़े नीचे डिस्क्रिप्शन पर आप देख लो प्रूफ, मैं जो भी टॉपिक्स पढ़ाता हूँ उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो आप बनते हैं, आपसे पूछे जाते हैं। चलो एनीवेज फैक्ट्स जानेंगे, जानेंगे अब महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं Suez Canal के बारे में। क्या है ये? आर्टिफिशियल सी लेवल वाटरवे है, आर्टिफिशियल है, इसको ह्यूमंस के द्वारा बनाया गया है, राइट, हम लोगों ने बनाया है इसको, ह्यूमंस ने बनाया है, राइट, इस कैनाल को। और नॉर्थ टू साउथ में ये हमें देखने को मिलती है। ये हम लोग को इस्थमस ऑफ स्विस जो ईस्ट में है वहां पर हम लोग को ये देखने को मिलती है, और मेडिटेरेनियन सी के साथ और रेड सी के साथ ये कनेक्ट करती है। ये कैनल सेपरेट करती है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को एशिया के साथ। किसके साथ सेपरेट कर रही है? अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को एशिया के साथ। तो ये चीज भी थोड़ा सा फैक्ट ध्यान में रखना। और शॉर्टेस्ट मैरीटाइम रूट ये प्रोवाइड कराती है यूरोप और लैंड्स के बीच में, जो इंडियन और वेस्टर्न पैसिफिक ओशियंस में हम लोग को देखने को मिलते हैं, वही मैंने आपको बताया शॉर्टेस्ट रूट, तो ये चीज ध्यान में रखना, राइट। और one of the world's most heavily used shipping lanes है ये।
अब आपको बता दें कि पूरे दुनिया भर भर का 12% ट्रेड जो है वो यहीं से होकर गुजरता है। 12% बहुत बड़ी बात है। अभी इसी के कारण ये जो अटक गया है तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान जो है वो हो रहा है काफी सारी कंपनीज को, और काफी सारे सामानों की कीमतों, कीमतें जो है वो भी महंगी हो गई हैं, राइट। तो क्यों? क्योंकि सप्लाई जो है वो रुक गई है। तो ये वाली चीज भी। और क्रूड ऑयल, क्योंकि ये सब आसपास की जो इसके देश हैं Suez Canal के, तेल है इन सब देशों के पास, और यही एक कैनाल हम लोग को देखने को मिलता है जिससे होकर तेल जो है वो या तो बाहर जाता है दूसरी कंट्री में, यानी कि या तो यूरोप की तरफ जाता है या फिर हमारे पास आता है एशिया की तरफ, राइट। और भी ऑल ओवर द वर्ल्ड हर जगह जो है जाता है यहाँ से सामान, राइट। तो ये एक इशू है और इससे जुड़ी कुछ आगे और कुछ खबर मिलती है तो आगे चर्चा करेंगे, बट अभी के लिए आपको Suez Canal के बारे में जो फैक्ट्स मैंने आपको बताए, जो आइडिया मैंने आपको दिया, वो चीज़ आपको पता होना बहुत जरूरी था, specially map point of view से। अब बात हो रही है Shigmo त्योहार के बारे में। आपसे कहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा? यहां से पूछा जाएगा कि शिगमोत्सव या Shigmo त्योहार जो है वो कहां पर मनाया जाता है। तो गोवा आपको ध्यान में रखना है। गोवा में ये त्योहार जो है वो मनाया जाता है। गोवा में कौन मनाते हैं? गोवा के आदिवासी समुदाय इस त्योहार को मनाते हैं। और किस, किस लिए मनाते हैं? जब गोवा में पैडी का हार्वेस्ट बहुत बेहतरीन हो जाता है, यानी कि धान की समृद्ध और सुनहरी फसल जब आती है, तब उस समय ये मनाते हैं इस त्योहार को, शिगमोत्सव को, राइट। और गोवा में मनाया जाता है और गोवा की संस्कृति और परंपराओं में ये त्योहार माना जाता है, यानी कि उनकी संस्कृति और उनकी परंपराओं में है ये त्योहार। और यहाँ पर बेहतरीन रंग उड़ाते हैं, गाना गाते हैं, डांस करते हैं, मस्ती करते हैं, खाते पीते हैं और ये त्योहार मनाते हैं ये सभी लोग, राइट। इसके अलावा एग्रीकल्चरल कम्युनिटीज कौन सी कौन सी हैं? वो है कुनबीज, कुनबी, राइट। तो ये एग्रीकल्चरल कम्युनिटी हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। कृषि समुदाय है ये, कुनबी, गोवड़ा, राइट, वेलिप्स, राइट। यहां से क्वेश्चन बनेगा कि कुनबी कम्युनिटी जो है वो कहां की है, तो आपको गोवा याद रखना है, गोवा की ये कम्युनिटी है, राइट। और इस त्योहार को मनाते हैं ये कम्युनिटी वगैरह। और यह वसंत का शुरुआत का प्रतीक है, यानी कि वसंत की शुरुआत का प्रतीक है। जो स्प्रिंग सीजन जो है ये शुरू हो गया है, तो ये इस फेस्टिवल के थ्रू पता लगता है, राइट। और इसके अलावा इस, इस उत्सव में भाग लेने वाले समुदायों द्वारा घोड़े मोदिनी, घोड़े मोदिनी यानी कि घुड़सवार योद्धाओं का नृत्य होता है, यानी कि, अ, घोड़े के ऊपर नाचते हैं ये घुड़सवार, राइट, यानी कि अपने घोड़े को लेकर नाचते हैं, परफॉर्म करते हैं, राइट। गोप, फुगड़ी जैसे लोक नृ-, नृत्य किए जाते हैं। तो क्वेश्चन यहां से भी बनेगा कि ये गोप या फुगड़ी क्या है, राइट। तो ये है लोक नृ-, नृत्य, ये डांस हम लोग को देखने को मिलता है, ये कम्युनिटीज परफॉर्म करती हैं इन डांस को, राइट। गोफा, फुगड़ी, ये सब, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। घोड़े मोदिनी, ये इंटरेस्टिंग सा साउंड कर रहा है, घोड़े मोदिनी, ये पूछा जा सकता है घोड़े मोदिनी क्या है बताइए, तो डांस है ये, नृत्य हम लोग को देखने को मिलता है।
राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। और घुड़सवार योद्धाओं का नृत्य घोड़े मोदिनी कहलाता है, राइट। अब बात करेंगे हम लोग Lachit Borphukan के बारे में। Lachit Borphukan जी के बारे में बात करेंगे, इनके बारे में थोड़ा सा समझते हैं, जानते हैं। तो असम में चुनाव के दौरान सराई घाट की लड़ाई 1671, क्वेश्चन बनेगा, सराई घाट की लड़ाई जो है वो बैटल ऑफ सराई घाट जो है वो कब हुआ था? 1671 में हुआ था। इस लड़ाई में मुगलों को हराने वाले अहोम सेनापति Lachit Borphukan, तो Lachit Borphukan फर्स्ट पॉइंट कौन थे? अहोम के सेनापति थे, इन्होंने मुगलों को हराया था, राइट। और जब भी, भी चुनाव होते हैं असम में तो उस समय इनका जिक्र जो है वो किया जाता ही है। तो कहां से एसोसिएटेड हैं ये Lachit Borphukan? तो ये आसाम से एसोसिएटेड है, तो याद रखिएगा इस चीज के बारे में। और ये बैटल ऑफ सराईघाट ध्यान में रखना है, 1671 का बैटल है, इसमें इन्होंने मुगलों को हराया था, राइट। Lachit Borphukan जी कौन थे, तो एक आइडिया आपको मिल ही गया। ये अहोम साम्राज्य के एक सेनापति थे, कमांडर थे अहोम किंगडम के। इन्हें सन 1671, 1671 में हुई जो सराई घाट के जो प्रसिद्ध युद्ध जो था उसके लिए इन्हें जाना जाता है, जिसमें इन्होंने राम सिंह प्रथम के नेतृत्व में मुगल सेना द्वारा अहोम साम्राज्य पर कब्जा करने के प्रयास को विफल कर दिया था। मुगल जो थे, मुगल फोर्सेस जो थी वो अहोम किंगडम के ऊपर कब्जा करना चाह रही थी, राइट। तो इन्होंने उनके इस पर्टिकुलर अटेम्प्ट को विफल कर दिया। सराईघाट का युद्ध गुवाहाटी में ब्रह्मपुत्र के तट पर लड़ा गया था, तो ये वाला फैक्ट भी ध्यान में रखिएगा। और जो नेशनल डिफेंस एकेडमी है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी जो है, इसके द्वारा 1999 से हर साल सर्वश्रेष्ठ कैडेट को Lachit बुड़-, Borphukan, अ, स्वर्ण, अ, पदक जो है वो प्रदान किया जाता है। यानी कि जो भी सबसे बेस्ट पासिंग आउट कैडेट जो होते हैं उनको ये Lachit Borphukan, अ, गोल्ड मेडल जो है वो दिया जाता है। और ये 1999 से नेशनल डिफेंस एकेडमी के द्वारा दिया जा रहा है। थोड़ा सा और हम लोग जानते हैं कि सन उ-, 1671 में सराईघाट की लड़ाई के अंतिम चरण के दौरान, जब लास्ट फेज चल रहा था इस लड़ाई का, तो उस दौरान जब मुगलों ने सराईघाट में नदी से होकर असमिया सेना पर हमला किया, यानी कि मुगल सेना जो आई थी वो नदी की तरफ से आई थी और उन्होंने जब हमला किया था, राइट, अ, अ, अहोम किंगडम के ऊपर, तो कई असमिया सैनिकों की हिम्मत उखड़ गई। ऐसे में अहोम साम्राज्य के सेनापति लाचित ने सभी सैनिकों का आवाहन किया, यानी कि उनको बुलाया और उन्हें अंतिम सांस तक लड़ने के लिए प्रेरित किया था, मोटिवेट किया था, जिसके परिणाम स्वरूप मुगलों की जबरदस्त हार हुई थी। यानी कि एक टाइम ऐसा आ गया था कि गिव अप करने वाले थे सभी के सभी मिलिट्री सोल्जर्स वगैरह, अहोम किंगडम के गिव अप करने वाले थे। फिर ये आए, इन्होंने मोटिवेट किया सभी को कि नहीं, लड़ाई लड़नी है। और ऐसा होता है, अक्सर होता है, जैसे आपकी प्रिपरेशन के दौरान भी आपको लगने लगता है कि अरे यार और कितना पढ़े, कहीं छूट तो नहीं गया, अरे यार एक काम करते हैं अगले साल पेपर दे देंगे, अरे यार कितना सारा पढ़ना है, क्या करें क्या नहीं करें। तो उस बीच आपके टीचर, आपका दोस्त जब आपको मोटिवेट करता है तो फिर आप आगे की तरफ पुश होने लगते हो, राइट। और इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि आप जो है वो मोटिवेटेड रहो यार हमेशा। अगर कभी भी डल फील कर रहे हो, मुझसे एक बार बात कर लो, मुझसे बात कर लो। लाइव क्लासेस जो है वो होती है आपकी, लाइव क्लास मतलब वो सेल्फ स्टडी क्लास होती है, उसमें आ जाया करो, अटेंड कर लिया करो, बात कर लिया करो, जो भी परेशानी है सॉल्व कर देंगे, टेंशन वाली बात नहीं है। बस या जब भी भी डिमोटिवेटेड फील करो, किसी से बात करने की भी इवन जरूरत नहीं है, उस दिन को याद करो कि जिस दिन आपका सिलेक्शन होगा और उस दिन आपके घर में आपके पेरेंट्स की खुशी का ठिकाना नहीं होगा। आप जितने खुश हो गए आप अंदाजा नहीं लगा सकते हो कि आपके पेरेंट्स गार्जियन कितने ज्यादा खुश होंगे। बस उस दिन को इमेजिन कर लिया करो। इमेजिन किया करो कि आपने बस अभी लैपटॉप खोला अपना, बिल्कुल अपना रोल नंबर डाला और जैसे ही आप कंट्रोल एफ दबाया, आपने कंट्रोल एफ दबाया, फाइंड आउट किया अपना रोल नंबर, जैसे ही लिखना शुरू किया, या अपना नाम, जो भी नाम है आपका, आपने लिखना शुरू किया, जैसे ही लिख रहे हो वो वो येलो कलर की पट्टी जो है वो चलती आ रही है, फाउंड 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 करके आ रहा है, फिर एक जगह आके वन, मतलब मतलब वो होता है ना कि वन सर्च फाउंड। तो सोचो उस समय क्या होगा, इमेजिन करो, तो ऑटोमेटिकली यार पढ़ने के लिए मोटिवेटेड हो जाओगे, राइट। तो वैसे ही इन्होंने कुछ किया कि जब मतलब लास्ट फेज में जब थक गए थे सैनिक, सोच रहे थे कि अरे नहीं जीत पाएंगे, इन्होंने मोटिवेट कर डाला उन्हें। और फिर यही एक चीज थी इनकी जिसके कारण से जो है वो मुगलों को इन्होंने हरा डाला, राइट। तो ये चीज आप थोड़ी सी इनके बारे में ध्यान में रखिएगा। और पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। नाउ हम लोग पेपर टू के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। चाइना सी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक। चाइना का क्लेम रहता है कि ये जो पूरा जो एरिया है South China sea का, ये चाइना का है। और चाइना कैसे क्लेम करती है तो मैं आपको बताता हूँ। देखो ये वाला मैप देखो आप, ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, इसको अपन बोलते हैं नाइन डैश लाइन। ये वाला जो एरिया है पूरा, इस पर चाइना क्लेम करती है। चाइना बोलती है कि इसके अंदर का जितना भी एरिया है वो पूरा का पूरा चाइना का है, राइट। तो इसके बारे में आपको एक आइडिया होना चाहिए। और मतलब अब थोड़ा सा डिटेल में हम लोग देखेंगे कि पूरा मुद्दा जो है वो उस टेरिटरी के ऊपर किन किन कंट्रीज का है, किस हिसाब से हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये जो टेरिटरीज है गाइस, स्पेशली यहाँ पर पार्सल आइलैंड की बात करें या स्पार्टलेज आइलैंड की बात करें, या फिर यहाँ पर बहुत सारे फुली डेवलप्ड आइलैंड्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। काफी सारे रॉकी आउटक्रॉप्स हैं, यानी कि चट्टान वगैरह आपको देखने को मिलेगी, एटॉल्स देखने को मिलेंगे, सैंड बैंक्स, रीफ्स, राइट, और स्कारबॉक शोल। तो ये सब लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। स्पेशली देखो इस मैप में मैं आपको दिखा दूं, ये देखो पार्सल आइलैंड आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। और इस क्षेत्र पर जो है वो फिलीपींस का भी क्लेम हम लोग को अगेन देखने को मिलता है।
यहाँ पर और दूसरी चीज जो है वो स्पार्ट स्पार्टली आइलैंड, ये आप देखो ये ग्रुप ऑफ आइलैंड स्पार्टली के। कभी कभी ऐसे क्वेश्चन बनते हैं कि आप इसको अरेंज करो, ये जो पार्सल आइलैंड स्पार्टली आइलैंड आपको दे दिया जाएगा और उसका दे दिया जाएगा स्कारबॉक शोल आपको दे दिया जाएगा, राइट। तो आपसे पूछा जाएगा कि इसको अरेंज करो, आप नॉर्थ टू साउथ अरेंज करो, तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो अक्सर आते हैं एग्जाम में। तो फिर आपको इस प्रकार का भी आइडिया होना चाहिए कि कौन सा नॉर्थ में है और कौन सा मतलब साउथ की तरफ है हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो पार्सल, फिर उसका सेकंड नंबर पर ये वाला आ जाता है स्कारबॉक शॉल, और उसके बाद फिर स्पार्टली आइलैंड हम लोग को देखने को मिलता है। तो ऐसी जानकारी आपको होनी चाहिए, या फिर डायरेक्टली आपसे पूछ लिया जाएगा कि ये रीड बैंक कहाँ पर है, तो आपको फिलीपींस का आइडिया होना चाहिए, South China sea का आइडिया होना चाहिए। तो मेनली लोकेशन से रिलेटेड ये टॉपिक है। और दूसरा दूसरी चीज जो जानने वाली है वो नाइन डैश लाइन और ये जो इशू पूरा इस क्षेत्र पर हम लोग को देखने को मिल रहा है उसके बारे में एक आपको जानकारी होनी चाहिए। अब एक एक करके देख लेते हैं चाइना का क्लेम क्या है और दूसरी कंट्री का क्या क्लेम है। तो चाइना सबसे ज्यादा टेरिटरी पर क्लेम करती है, यानी कि इस क्षेत्र पर नाइन डैश लाइन इसने बनाई हुई है और कहा है कि इस नाइन डैश लाइन के अंदर जितना भी एरिया आता है ये पूरा का पूरा चाइना के कंट्रोल में आता है, राइट। और इस पर ये वाली चीज बोलती है और बहुत ही मतलब बड़ी टेरिटरी जो है वो इसने क्लेम करके रखी हुई है। वियतनाम की बात करें, वियतनाम भी क्लेम करती है। चाइना के डॉक्यूमेंट्स के आधार पर यह देखने को मिलता है कि 1940 से पहले इस क्षेत्र पर चाइना का कोई भी क्लेम नहीं था, चाइना के ही डॉक्यूमेंट में ये चीज मेंशन्ड है। तो वियतनाम ये कहता है कि वियतनाम जो है वो सत्रहवीं सत्रहवीं सेवनटीन सेंचुरी में इस क्षेत्र पर वियतनाम का बहुत बड़ा कंट्रोल था और काफी अच्छा कंट्रोल था। और ये कंट्रोल को साबित करने के लिए वियतनाम के पास जो है, यानी कि कंट्रोल को बताने के लिए कि ये किसका कंट्रोल था, यानी कि अपने जो भी क्लेम है उसको प्रूव करने के लिए इसके पास डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी हैं, राइट। तो ये वियतनाम बोलता है। तो यहाँ पर याद रखना चाइना भी पिक्चर में है बड़े पैमाने पे, फिर वियतनाम भी आ जाती है। वियतनाम का वही है कि 1940 से पहले चाइना के पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है, प्रूफ नहीं है जो कि ये बता दें कि 1940 से पहले इन क्षेत्र पर चाइना का क्लेम था, बट वियतनाम के पास इसके प्रूफ है। वियतनाम, ये देखो आप यहाँ पर ये कंट्री आपको दिखाई दे रही है, राइट। इसके अलावा दूसरी कंट्री जो पिक्चर में वो फिलीपींस में हम लोग को देखने को मिलती है। फिलीपींस पूरा क्लेम करती है कि स्कारबॉक शॉल जो है वो फिलीपींस का, फिलीपींस के काफी नजदीक भी है ना ये, ये देखो आप ये पूरा, तो ये बोलती है कि फिलीपींस का ये पूरा क्षेत्र हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो फिलीपींस का इस प्रकार का क्लेम है यहाँ पर। इसके अलावा इस आइलैंड को हुआनगैन आइलैंड के नाम से भी जाना जाता है चाइना में, और थोड़ा सा 100 माइल से ज्यादा या 160 किलोमीटर से ज्यादा फिलीपींस से और चाइना से 550 माइल्स से ज्यादा के डिस्टेंस पर ये एरिया हम लोग को देखने को मिलता है, राइट, स्कारबॉक शॉल। और मलेशिया और ब्रुनेई की बात करें हम लोग तो ये दोनों कंट्रीज भी यहाँ पर टारगेट करती हैं। इसमें ब्रुनेई जो है वो ज्यादा क्लेम नहीं करती है डिस्प्यूटेड आइलैंड्स के ऊपर, बट मलेशिया का एक अच्छा खासा क्लेम है, बट वो स्पार्टली आइलैंड के ऊपर हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। और इन दोनों का कहना भी यही है कि ये जो United Nation Convention on Law of the Sea जो हम लोग को 1982 की देखने को मिलती है। अब यहाँ पर 1982 भी थोड़ा सा याद रखना, कभी कभी स्टेट सिविल सर्विस में ऐसे ईयर्स भी आ जाते हैं कि ये फलाना कन्वेंशन जो है वो किस साल का है, तो 1982 काफी इंपॉर्टेंट कन्वेंशन है। तो इस कन्वेंशन के तहत भी हम लोग को ब्रूने और मलेशिया के अंदर कुछ टेरिटरी देखने को मिलती है जिस पर चाइना क्लेम करती है। देखो ना अब ये चाइना की ये नाइन डैश लाइन यहाँ तक आ गई है, तो यहाँ पर इस, इसके आसपास जो है वो हम लोग को देखने को मिलता है कि ये इस प्रकार से यूनाइटेड नेशन का जो ये कन्वेंशन हम लोग को देखने को मिल रहा है उसने कुछ टेरिटरी ऑफर करी हुई है, तो इस पर ये क्लेम करते हैं कि यार ये टेरिटरी तो हमें इनसे मिली हुई है लीगली, और वो सही भी है, इंटरनेशनली ये रिकॉग्नाइज्ड है, राइट। तो ये वाली चीज है। तो इस पर ये पांच कंट्री हम लोग को मतलब देखने को मिल रही है जो कि यहाँ पर क्लेम करती है, राइट, मोटे मोटे तौर पर। अब देखिए United Nations convention on the law of the sea के बारे में भी कुछ आइडिया आपको जनरल सा होना चाहिए। जैसे कि इसे law of the sea convention के तौर पर भी जाना जाता है, law of the sea treaty के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कि तीन यूनाइटेड नेशन की कॉन्फ्रेंस हुई थी लॉ ऑफ द सी को लेकर, तो ये 1973 टू 1982 के बीच में हुई थी। तो उस दौरान जो है ये चीज एग्रीमेंट जो है वो सामने लाया गया। इसमें मेन जो आपके लिए काम की चीज है ना, वो मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली क्या आपके लिए काम की चीज है, जो कि आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा ध्यान में रखना है, राइट। तो इसमें मेनली जो है वो है exclusive economic zone, right, exclusive economic zone वो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, राइट। तो देखो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है वो एक्चुअल में होता क्या है कि जो कोस्टल एरिया जो हम लोग को देखने को मिलता है ना, कोस्टल एरिया एक कंट्री का जहां पे उसका तट होता है, तो उस कोस्टल एरिया से 200 नॉटिकल माइल्स की दूरी तक का जो एरिया होता है, राइट, 200 नॉटिकल माइल्स की दूरी तक का एरिया, तो एक कंट्री अपने यानी कि अपने कोस्ट से 200 नॉटिकल माइल्स, राइट, 200 नॉटिकल माइल्स या फिर इसे हम लोग कह सकते हैं 370 किलोमीटर, राइट, उस कंट्री की बेस लाइन से यानी कि कोस्टल एरिया से। तो ये वाला जो इस कंट्री का जो एरिया होता है वो कंट्री इस एरिया पर यानी कि अपने कोस्ट से 200 नॉटिकल माइल्स की दूरी तक जितनी भी चीजें वहां पर है, जितने भी प्रकार के नेचुरल रिसोर्सेज है, चाहे वहां पर कोई तेल, तेल डिपॉजिट हो, राइट, या फिर कोई भी मिनरल्स हो, किसी भी प्रकार की चीज अगर वहां पर समुद्र के नीचे होगी या फिशिंग की भी अगर हम लोग बात करें तो पूरा अधिकार जो होगा उस क्षेत्र पर वो उसी कंट्री का होगा जिस कंट्री से ये 200 नॉटिकल माइल्स की दूरी पर है। समझ पा रहे बात, समझे कि नहीं समझे ये बताओ। एक कंट्री है, जैसे आप गोवा पे जाके खड़े हो जाओ, गोवा के बीच पे आप जाके खड़े हो जाओ, गोवा के बीच से आप समुद्र की तरफ देखो तो आप समुद्र की तरफ 370 किलोमीटर तक देखो, राइट। <laughs> वैसे तो पॉसिबल नहीं है, यानी कि 200 नॉटिकल माइल्स 370 किलोमीटर तक आप देखो, राइट। तो जितना एरिया जो आप देख रहे हो 370 किलोमीटर तक का, वहां पर हमारी सरकार, उस एरिया तक हमारी सरकार एक्सप्लोर कर सकती है किसी भी प्रकार की रिसोर्सेज को, राइट, यहाँ वहां से निकाल सकती है किसी प्रकार की, या फिर वहां पर अगर उस एरिया पर अगर कहीं पर तेल वगैरह है, राइट, तो तेल का तेल वगैरह जो है वो हम जो निकलेगा उस पर अधिकार जो होगा वो हमारा होगा, इंडिया का होगा। या कुछ भी चीज, कोई भी नेचुरल रिसोर्स अगर वहां पर है तो उस पर इंडिया का अधिकार है। तो ऐसा जो है वो इसने कह दिया है। और ऐसी कंट्री के कोस्टल लाइन से 370 किलोमीटर या 200 नॉटिकल माइल्स तक का एरिया उस कंट्री के अंडर ही होता है। क्योंकि मैंने भी आपको इस टॉपिक के अंदर ये पढ़ाया था, मतलब बताया हुआ है कि ये जो अधिकार जो है हम लोग को देखने को मिल रहा है कि काफी सारी कंट्रीज जो है वो अपनी, जैसे कि स्पेशली मलेशिया की बात करें तो अभी बात करी थी ना हमने इस टॉपिक में, तो United Nation Convention on the Law of the Sea के तहत जो है वो देखने को मिली थी। तो ये है United Nation Convention on the Law of the Sea, simple सी चीज जो आपको ध्यान में रखनी है। अब यहाँ पर बात हो रही है पोस्टल बैलेट के बारे में। तो पोस्टल बैलेट के बारे में ऑलरेडी आप लोग जानते हो, उसके बारे में पहले भी अपन चर्चा कर चुके हैं, बट एक बार इसको और देख लेंगे। तो देखो यहाँ पर इसको स्टार्ट करने से पहले एक चीज थोड़ी सी फैक्चुअल इंफॉर्मेशन याद रखना। फॉर्म 13A, 13B, 13C, ये तीनों फॉर्म जो है वो किससे एसोसिएटेड है? पोस्टल बैलेट से। तो ये चीज आप थोड़ा सा फॉर्म का नाम याद रखिएगा। अच्छा, इलेक्शन कमीशन ने अभी अनाउंस किया है नए नियम, नए कानून ये पोस्टल बैलेट को लेकर। मेन एम ये किया जा रहा है कि जिनकी भी उम्र 80 साल या उसके ऊपर की है और जो पर्सन विद डिसेबिलिटी है तो वो पोस्टल बैलेट के थ्रू वोट दे सकें। नए नियम क्या कहते हैं? तो बताया जा रहा है कि रिटर्निंग ऑफिसर जो है वो एक टीम को तैनात करेंगे। ये टीम क्या करेगी? पोस्टल बैलेट को डिलीवर करेगी और रिसीव करेगी, यानी कलेक्ट करेगी, और फिर उसके बाद जो है ये वापस ये टीम ये अपना पोस्टल बैलेट जो है सामने वाले जो वोटर हैं उनसे लेकर रिटर्निंग ऑफिसर तक सबमिट करेंगी। तो ये चीज है। और फॉर्म के अंदर क्या होगा? तो यहां पर बताया जा रहा है कि पोस्टल बैलेट हम लोग को देखने को मिलेगा, जो कि जो भी लोग जिनकी उम्र 80 साल से ऊपर की है और जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज है तो उनको उनके घर पे जाकर जो है ये पोस्टल बैलेट उनको दिया जाएगा। जैसे कि देखो क्या होता है कि एक एरिया होता है, आप, आप जिस आप अपने घर के पास में ही जाते होंगे ना वोट देने, आप कहीं दूर तो नहीं जाते हो अपने घर से 10 15 20 किलोमीटर दूर वोट देने, नहीं होता ना ऐसा। अपने घर के पास ही एक पोलिंग बूथ होता है, तो ये हम लोग को देखने को मिलता है वार्ड वाइज जो होता है, राइट। तो उसमें जाके अपन वोट देते हैं। तो यहाँ पर वही है कि जो लिस्ट इनके पास आती है क्षेत्र की, उस लिस्ट में ये पहले सेलेक्ट करेंगे कि कौन से कौन से लोग जिनकी उम्र 80 साल के ऊपर की है और फिर अस्सी साल के ऊपर की प्लस वो पर्सन विद डिसेबिलिटी है, तो ये जो ऑफिशियल्स हैं ये उनके घर जाएंगे, यानी कि ये टीम बनेगी जो उनके घर जाएगी, उनके घर जाके उनसे पूछेगी कि आप पोस्टल बैलेट के थ्रू वोट देना चाहते हो क्या, तो वो अगर हाँ बोलते हैं तो वहीं के वहीं जो है वोट लिया जाएगा उनका, और वोट लेकर जो है वो रिटर्निंग ऑफिसर को दोबारा दिया जाएगा। तो ये इस प्रकार की चीज जो है वो आ, हमारी कंट्री में देखने को मिलेगी और ये काफी अच्छी चीज है, स्पेशली इस समय पे, कोविड के समय पे, क्योंकि कोविड के समय पे काफी वल्नरेबल हम लोग को खतरे में देखने को मिलते हैं, जिनकी उम्र ज्यादा होती है, सीनियर सिटीजन जो है वो काफी खतरे में देखने को मिलते हैं, प्लस पर्सन विद डिसेबिलिटीज में, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी पावर जो होती है वो नॉर्मल पर्सन से कम होती है, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में एक आप, अच्छा आपको आइडिया होना चाहिए। तो पोस्टल वोटिंग के बारे में आप ऑलरेडी जानते ही हो फिलहाल, बट फिर भी एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो देखो पोस्टल वोटिंग नाम से समझ में आ रहा है कि वोट जो दिया जाएगा वो बाय पोस्ट दिया जाएगा, राइट। तो ये रिस्ट्रिक्टेड सेट ऑफ वोटर्स होते हैं, यानी कि कुछ कुछ ही चुनिंदा वोटर्स को ये मतलब अथॉरिटी दी जाती है पोस्टल बैलेट के थ्रू वोट देने की, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और जो कि अपने अपने रेसिडेंस से दूर रहते हैं तो वो लोग जो है उनको ये आ, मौका मिलता है पोस्टल बैलेट के थ्रू वोट देने का। बट हाँ, आम जनता को ये मौका नहीं मिलता है। ये मौका आप लोग को मिल सकता है जब आप आगे चल के इंडियन फॉरेन सर्विसेज ऑप्ट करेंगे या फिर आप दूसरी स्टेट में सर्व कर रहे होंगे, उस समय आपकी ड्यूटी जो होगी किसी दूसरी स्टेट में होगी या दूसरे एरिया में होगी, राइट। तो उस समय आप पोस्टल बैलेट का उपयोग कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज और याद रखना, आप जब बाहर जाओगे यानी कि इंडियन फॉरेन सर्विस ऑप्ट करोगे तो उस समय फिर बाद में आके कि तो अभी सिलेक्शन होगा तो उसके बाद आपकी शादी भी हो जाएगी, अभी अगर नहीं हुई है तो, राइट। तो उसके बाद फिर आपकी शादी हो जाएगी, आप अपने स्पाउस को लेकर, बेटर हाफ को लेकर आप जाओगे वहां पे फॉरेन कंट्री, राइट, वहां पे रहने। तो उस समय जो आपकी जो स्पाउस होंगी, वाइफ होंगी या हस्बैंड होंगे, तो उनका भी जो है वो वोट लिया जाएगा। तो याद रखना पोस्टल बैलेट में ऑफिशियल्स की जो फैमिली होती है, स्पेशली उनकी जो स्पाउस होती है, तो उनका भी रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। इसके अलावा हमारी आर्म्ड फोर्सेज हैं, जैसे कि Indian army, Indian naval force में जो ऑफिशियल्स हैं, इंडियन एयरफोर्स के ऑफिशियल्स, तो इनके भी वोट जो होते हैं वो पोस्टल बैलेट के थ्रू लिए जाते हैं। इसके अलावा जो सरकारी इंप्लॉइज वगैरह, जो जैसे मैंने भी आपको बताया था आपका एग्जाम्पल देते हुए, राइट, तो ये वाली चीज है। और इन सब चीजों के बारे में मेंशन्ड है सेक्शन 60 रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के अंदर, राइट। तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 क्या कहता है, तो ये बताता है, इसका काम जो होता है वो बेसिकली पहली बात तो जितने भी पार्लियामेंट के अंदर हम लोग को देखने को मिलते हैं, दोनों हाउसेज जो है पार्लियामेंट की, लोकसभा, राज्यसभा और स्टेट लेजिस्लेचर के, स्टेट असेंबली हो गई या जिस स्टेट में स्टेट लेजिस्लेचर्स हैं दोनों ही, राइट। तो यहाँ पर ये चीज बताई जा रही है कि उनके मेंबर्स को के क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में मेंशन्ड है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में। एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरीज के बारे में मेंशन्ड है, यानी कि जो इलेक्शन के समय पे जो ऑफिशियल जिस प्रकार से ऑपरेट करते हैं तो उनकी डिटेल्स लिखी हुई है, उनके नियम कानून उनको कैसे फॉलो करने हैं तो उसके बारे में मेंशन्ड है, राइट, कि कैसे इलेक्शन को कंडक्ट करना है। इसके अलावा जो पॉलिटिकल पार्टी के रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड प्रोविजन इसमें हम लोग को देखने को मिलते हैं, इलेक्शन कैसे कंडक्ट होना है उसके बारे में जानकारी है, इलेक्शन डिस्प्यूट यानी कि इलेक्शन के दौरान अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है, विवाद होता है, तो उसकी जानकारी इसमें मेंशन्ड है, राइट। तो ये कुछ फॉलोइंग मैटर्स हैं जिससे डील करता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951। करप्ट प्रैक्टिसेस हो गई, इलेक्टोरल ऑफेंस हो गए, या या फिर बाय इलेक्शन से रिलेटेड जो चीजें हैं वो उसमें हम लोग को देखने को मिलती है। मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, सिंपल सा, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखकर बताइएगा, बाय इलेक्शंस किसे कहते हैं। एक बहुत ही बढ़िया सा सजेशन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, जो हाई कोर्ट में जो मामले काफी लंबे समय से पेंडिंग है उसको क्लियर करने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जो retired judges हैं उनको नियुक्त कर दिया जाए, उनको पोस्ट कर दिया जाए, जो कि फटाफट केस का निपटारा कर सकें। तो उच्चतम न्यायालय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उच्च न्यायालयों में लंबित मामलों का निपटारा करने हेतु जो retired judges जो हैं उनकी नियुक्ति किए जाने पर जोर दिया है। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है कि retired judges को अपॉइंट कर दिया जाए। द कोर्ट ने कहा है कि retired judges जो हैं उनको किस आधार पर चूज किया जाएगा, राइट, सेलेक्ट किया जाएगा, तो उनके एक्सपर्टीज के आधार पर, यानी कि उन जज ने अपने करियर में, राइट, जब वो जज की पोस्ट में थे तब उस दौरान जो है वो उन्होंने किस प्रकार के मामले को ज्यादा डील किया है और उनका जो एक्सपर्टिज्म है वो किस टाइप के मामले पर है, तो उसको देखा जाएगा और उनकी एक्सपर्ट फील्ड के आधार पर जो है वो उनको वो के, केसेस जो है वो उस प्रकार से सौंप दिए जाएंगे, राइट, जिससे कि जल्दी जल्दी मामले जो है वो खत्म हो। और इस चीज को लेकर क्या कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर मेंशन्ड है, तो आपको बता दें कि अपॉइंटमेंट ऑफ एडहॉक जजेस, एडहॉक जजेस यानी कि मतलब जो, अ, परमानेंट जजेस नहीं है, टेम्पररी, अ, बेसिस पर जजेस जो है वो अपॉइंट किए जाते हैं। तो इसके बारे में आर्टिकल 224 ए में बकायदा मेंशन्ड है। तो याद रखना आर्टिकल 224 ए, यहां से क्वेश्चन उठकर आपसे पूछा जाएगा, राइट। तो आगे की बात करें क्या प्रोसीजर फॉलो की जाती है, तो इस आर्टिकल के तहत हमारे जो चीफ जस्टिस होते हैं हाई कोर्ट के, किसी भी स्टेट के, वो कभी भी किसी भी समय पर ऑनरेबल प्रेसिडेंट से पहले से चर्चा करके उनसे सहमति लेकर किसी भी व्यक्ति को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो कोर्ट का जज बन सके, या फिर किसी भी दूसरे हाई कोर्ट को कह सकते हैं कि वो इनके हाई कोर्ट में आकर, यानी कि जिस भी स्टेट के जो चीफ जस्टिस हैं वो बोलते हैं कि हमारे, यानी कि दूसरे हाई कोर्ट से बोला जाता है दूसरे स्टेट के हाई कोर्ट से कि भाई आप हमारे यहाँ जजेस थोड़े भेज दो, हमारे पास जो है वो केसेस ऑलरेडी काफी ज्यादा पेंडिंग है। तो इस प्रकार की चीज जो है वो यहाँ पर आर्टिकल के अंदर मेंशन्ड है। और सच जज is entitled to such allowances as the president may determine. तो हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट जो भी अलाउंसेस यानी कि जो भी सैलरी वगैरह और जो भी अलाउंसेस, परक्यूसिट्स वगैरह जो ऑनरेबल प्रेसिडेंट बताएंगे, निर्धारित करेंगे, तो वो ही ऐसे जजेस को दी जाएगी जो टेम्पररी तौर पर जज नियुक्त किए जाएंगे। He will also enjoy all the jurisdiction, power and privileges of a judge of Supreme Court. तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो होते हैं तो उनके पास जो भी पावर्स होती है पूरी की पूरी और जो भी प्रिविलेजेस जो उनको दिए जाते हैं वो सभी के सभी ऐसे टेम्पररी एडहॉक जजेस जो है वो एंजॉय कर सकते हैं। But he will not otherwise be deemed to be a जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। मतलब कि उन्हें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ज, का जज जो है वो नहीं माना जाएगा, वो हाई कोर्ट के जज के तौर पर ही रह सकते हैं। तो देखिए एक चीज ध्यान में रखना, यहां पर ये जो आर्टिकल है ये किन की बात कर रहा है, हाई कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करने की बात कर रहा है या फिर हाई कोर्ट के लिए जजेस को अपॉइंट करने की बात कर रहा है। कहीं पर भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के लिए जजेस को अपॉइंट करने की बात नहीं की गई है या फिर एडहॉक जजेस को अपॉइंट करने की बात नहीं की गई है। तो ये चीजें आप थोड़ा सा ध्यान रखना इस चीज के बारे में, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो गाइज आपको बता दें कि अभी हाल ही में बजट सेशन जो है वो कंप्लीट हो गया है, राइट। हम लोग को इसका टर्मिनेशन देखने को मिल चुका है। और आपको बता दें कि जो सिटिंग पार्लियामेंट जो होती है वो टर्मिनेट की जा सकती है कुछ पर्टिकुलर, अ, चीजों के थ्रू, जैसे कि एडजर्नमेंट के थ्रू, एडजर्नमेंट साइन डाइन के थ्रू, थ्रू या प्रोरोगेशन के थ्रू या डिसोल्यूशन के थ्रू, राइट, लोकसभा के मामले में। तो ये एडजर्नमेंट क्या होता है, एडजर्नमेंट साइन डाइन क्या होता है, और ये प्रोरोगेशन जो है वो ये क्या चीज होती है, डिसोल्यूशन क्या होता है, राइट। तो इसके बारे में आपको एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए। एडजर्नमेंट की बात करें, सिंपल सी चीज याद रखना, एडजर्नमेंट का मतलब क्या होता है, काम को एक स्पेसिफाइड टाइम के लिए एडजर्न किया जाता है, यानी कि सस्पेंड किया जाता है, थोड़े पर्टिकुलर पीरियड की छुट्टी बोली जाती है इसको, ठीक है। कुछ घंटे की भी हो सकती है, कुछ दिन की भी हो सकती है, कुछ हफ्तों की भी हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा एडजर्नमेंट साइन नाइन, अगर ये चीज बोल देते स्पीकर या फिर चेयरमैन, तो इसका मतलब ये होता है कि इनडेफिनाइट पीरियड के लिए पार्लियामेंट की जो सिटिंग है वो टर्मिनेट हो गई, यानी कि पार्लियामेंट की बैठक जो है वो इनडेफिनाइट पीरियड के लिए अभी स्थगित हो गई है। अब इसके बारे में जो है वो बाद में सूचना दी जाती है, यानी कि इसमें एग्जैक्टली टाइम बताया नहीं जाता। जिस समय टाइम बताया नहीं जाता कि कितने दिनों के लिए या कितने घंटों के लिए या कितने हफ्तों के लिए हाउस जो है वो सस्पेंड हुआ है, तो उसको एडजर्नमेंट साइन डाइन कहा जाता है। और जिस समय बताया जाता है निर्धारित समय, स्पेसिफाइड टाइम जिस समय बताया जाता है, तो उसको एडजर्नमेंट कहा जाता है। ठीक है, तो ये दो टर्म्स के बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए। और जो पावर होती है एडजर्न करने की हाउस को, तो वो ऑब्वियस ही बात है प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास होती है। एक और टर्म प्रोरोगेशन की बात करें तो हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो नोटिफिकेशन इशू कर, कर सकते हैं प्रोरोगेशन का सेशन के लिए। जैसे ही बिजनेस सेशन का खत्म होता है, कंप्लीट होता है, तो ऑनरेबल प्रेसिडेंट बोलते हैं अब इस सेशन को क्लोज किया जाए। जैसे ही मानसून सेशन है या बजट सेशन है, जैसे ही वो खत्म हुआ, पूरी एक्टिविटीज, पूरा बिजनेस उसका क्लोज हुआ, तो ऑनरेबल प्रेसिडेंट एक नोटिफिकेशन के थ्रू बोल देते हैं कि अब इसको जो है वो बंद करो, प्रोरोगेशन करो। प्रोरोग करने का एक नोटिफिकेशन लाया जाता है और उसके बाद जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो बेसिकली डिक्लेयर कर देते हैं हाउस एडजर्न्ड साइन डाइन, यानी कि इसको जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाता है ऑनरेबल प्रेसिडेंट के द्वारा। अच्छा, इसके अलावा प्रोरोगेशन का या प्रोरोग करने का जो पावर है ऑनरेबल प्रेसिडेंट के पास, वो जब सेशन चल रहा होता है उस समय भी वो इस पावर का उपयोग कर सकते हैं, यानी कि ड्यूरिंग द सेशन ऑल्सो। ऐसा नहीं है कि पूरी एक्टिविटी अगर खत्म हो गई है तो उसके बाद ही करेंगे, ड्यूरिंग द सेशन ऑल्सो ये कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा डिसोल्यूशन की बात करें तो सिर्फ लोकसभा डिसॉल्व होती है, ये वाली चीज आप याद रखना। डिसोल्यूशन का मतलब क्या होता है, अब लोकसभा जो है वो एंड हो गई है, अब नई नया हाउस सामने आएगा, नई सरकार अब हम लोग को जनरल इलेक्शन के बाद देखने को मिलेगी और ऑनरेबल प्रेसिडेंट जो है वो लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं। तो ये वाली चीज है। अब एक इंपॉर्टेंट स्कीम की बात हो रही है development of iconic tourist destinations scheme के बारे में। जो Iconic Tourist Destination जो हम लोग को देखने को मिलते हैं तो उनके डेवलपमेंट को लेकर ये स्कीम है। टूरिज्म मिनिस्ट्री ने मध्य प्रदेश टूरिज्म के साथ मिलकर और इंडिया कन्वेंशन प्रमोशन ब्यूरो के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज किया है माइस को। माइस यानी कि meeting incentives conferences and exhibition road show को, राइट। मीट इन इंडिया, ये MICE meet in India road show हमें देखने को मिल रहा है और ये खजुराहो मध्य प्रदेश में किया गया। क्वेश्चन यहां से आएगा, खजुराहो कहां पर है, तो मध्य प्रदेश में है और यहां पर ये हम लोग को MICE road show meet in India हमें देखने को मिल रहा है। तो ये स्कीम क्या कहती है, ये जो स्कीम है development of iconic tourist destination scheme, हालांकि ये क्या कहती है उसके नाम से ही आपको समझ में आ चुका होगा कि जो Iconic Tourist डेस्टिनेशन जो है उसको डेवलप करने पर ये स्कीम काम करती है। तो ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, जो आइकॉनिक डेस्टिनेशन हमारी कंट्री की जो है तो उनको डेवलप करने के लिए ये काम करती है स्कीम। इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव ये है कि टूरिज्म को बूस्ट करना, कि ज्यादा से ज्यादा टूरिस्ट जो है वो हमारी कंट्री के जो टूरिस्ट एरियाज जो है वहां पर अट्रैक्ट हो और वहां पर आए। और अट्रैक्ट कब होंगे? जब उनको उन एरियाज के बारे में जानकारी मिलेगी, या फिर उन, उस एरिया में जो है वो यानी कि जो भी वो साइट है वहां पर best to best world class facilities available रहेंगी, राइट, जिससे कि उनको अट्रैक्ट करके बुलाया जा सकता है। और नोडल एजेंसी इस स्कीम के लिए जो है वो है टूरिज्म मिनिस्ट्री और बाकी दूसरी मिनिस्ट्रीज जैसे कि सिविल एविएशन, रेलवेज और भी काफी सारी मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व है, क्योंकि टूरिस्ट को बुलाना है तो ऑब्वियस सी बात है, टूरिस्ट को बुलाना है तो टूरिस्ट के लिए हर प्रकार की ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज होना जरूरी है। तो civil aviation, railways, road transport and highways, तो ये सब मिनिस्ट्री भी यहाँ पर इन्वॉल्व रहती हैं, राइट। इसके अलावा तो ये चीज़ थी इस स्कीम के बारे में, ज़्यादा इसमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, हालांकि इतनी चीज़ सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है खजुराहो टेम्पल से रिलेटेड। तो खजुराहो टेम्पल जो है guys most beautiful medieval monuments हमारी कंट्री के ये हमें देखने को मिलते हैं। किनके द्वारा खजुराहो टेम्पल को बनाया गया, ये क्वेश्चन उठाया जाएगा। तो एडी 900 से लेकर 1130 के बीच में चंदेला रूलर्स के द्वारा ये खजुराहो टेम्पल्स बनाए गए। या फिर मैच द फॉलोइंग या चूज द करेक्ट पेयर वाले आप जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, एक तरफ लिखा रहेगा खजुराहो, दूसरी तरफ लिखा रहेगा चंदेला, तो आपको ये खजुराहो और चंदेला का रिलेशन जो है वो पता होना चाहिए, राइट। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। And they are world wide known for their erotic sculptures. तो यहाँ पर जो स्कल्पचर्स, मूर्तियां वगैरह हम लोग को देखने को मिलती हैं, तो उसके लिए ये फेमस है काफी खजुराहो का मंदिर। और पहला रिकॉर्ड इस मंदिर का, खजुराहो के मंदिर का मिला है, यानी कि फॉरेन रिकॉर्ड, वो हम लोग को कहां से मिला है? रिहान अल बिरूनी से मिला है, अबू रिहान अल बिरूनी बिरूनी के अकाउंट से मिला है, राइट, एडी 1022 में। और अरब ट्रेवलर्स इब्न बतूता के रिकॉर्ड में भी ये एडी 1335 में मिला है इस मंदिर का जिक्र। और खजुराहो के मंदिर का निर्माण एक साथ ही किया गया था, राइट, यानी कि काफी सारे मंदिर हैं, ये ग्रुप ऑफ टेम्पल्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। हिंदू और जैन दो धर्म के लिए समर्पित थे ये, जो कि इस क्षेत्र के हिंदुओं और जैनियों के मध्य विभिन्न धार्मिक विचारों की स्वीकृति और सम्मान की परंपरा का संकेत देते हैं। रिस्पेक्ट डाइवर्स रिलीजियस व्यूज का, राइट, और उनके ट्रेडिशन का, यानी कि हिंदू जो है वो जैनिज्म के ट्रेडिशन को एक्सेप्ट करते हैं और जैनिज्म जो है वो हिंदू के ट्रेडिशन को एक्सेप्ट करते हैं। तो इस प्रकार की भी चीज इस पर्टिकुलर मंदिर के कंस्ट्रक्शन को लेकर दर्शाई जाती है, यानी कि ये जो मंदिर जो कंस्ट्रक्ट हुआ था ये दो धर्मों ने मिलकर कंस्ट्रक्ट करवाया था, जैनिज्म और हिंदुइज्म, राइट। तो ये चीज बताता है कि किस प्रकार से हम लोग, यानी कि बोलते हैं ना कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, राइट, कि डाइवर्सिटी में यूनिटी हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये चीज थोड़ा सा आप ध्यान में रखना, क्योंकि यहां से भी क्वेश्चन उठेगा। क्वेश्चन ये उठेगा कि खजुराहो ग्रुप ऑफ टेम्पल जो है वो किस धर्म से एसोसिएटेड है, तो हिंदुइज्म और जैनिज्म, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन उठते हैं, ठीक है। अब बहुत ध्यान से सुनिएगा, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है बिहार पुलिस बिल, ये हमें देखने को मिल रहा है, पुलिस रिफॉर्म को लेकर ये टॉपिक है। तो विपक्ष ने, अपोजिशन ने बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट किया था इस बिल को लेकर, बट अभी ये बिल जो है बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक, Bihar special armed police bill, इस बिल का नाम है, ये पास हो गया है अभी रिसेंटली। ये बिल का मेन एम क्या है? सिक्योरिटी को बूस्ट करना, राइट। उद्देश्य जो है सिक्योरिटी को बूस्ट करना। और एक बात बता दें कि ये कुछ ही एरियाज पर एप्लीकेबल होने वाला है ये बिल, यानी कि पूरे बिहार में एप्लीकेबल नहीं होगा, बिहार के कुछ ही एरिया पर एप्लीकेबल होगा Bihar special armed police bill, right. इस बिल का मेन एम क्या है, उद्देश्य क्या है? तो it aims to develop the Bihar military police into well trained and fully equipped armed police force with multi domain expertise to cater to the development needs and large interest of the state. तो मोटे मोटे तौर पर इस बिल का मेन फोकस यह है कि बिहार मिलिट्री पुलिस को वेल ट्रेनिंग प्रोवाइड करानी है, उनको वेल ट्रेन्ड पुलिस फोर्स बनाना है, उनके पास हर प्रकार के वेपन्स हो, उनको इक्विप्ड, वेपन इक्विप्ड उनको बनाना है, तैयार करना है उनको, मल्टी डोमेन एक्सपर्टीज उनमें होनी चाहिए, हर प्रकार के मिशन में जो है ये सफल हो, ऐसा इनको ट्रेन करना है। तो इसका ये मेन ऑब्जेक्टिव, मेन पर्पस इस बिल का ये बताया गया है। इसने बिहार मिलिट्री पुलिस को बिहार स्पेशल आर्म्ड पुलिस जो है वो इसका नाम रखने की बात करी है। तो याद रखना, Bihar military police Bihar special armed police जो है वो कहलाई जा, जा रही है इस बिल के बाद। और, और ज्यादा पावर जो है वो बिहार स्पेशल आर्म्ड पुलिस को या बिहार मिलिट्री पुलिस को दी जा रही है। और ये central industrial security force CISF की लाइंस पर ये पावर उनको दी जा रही है, जिससे कि बेटर तरीके से सिक्योर किया जा सके कमर्शियल और इंडस्ट्रियल एसेट्स को बिहार के। तो इसमें जो ये फोर्स है Bihar special armed police force, इसके कार्य क्या होंगे, इसके मैंडेट क्या होंगे? तो पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करना, एक्सट्रीमिज्म को कॉम्बैट करना, इंश्योर करना बेटर प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी स्पेसिफाइड एस्टेब्लिशमेंट में, इस तरीके से जो कि नोटिफाई की जाएगी इनको, और दूसरी ड्यूटीज जो भी नोटिफाई इनको जब भी, भी की जाएगी, यानी कि जब भी, भी बताया जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग ये कार्य करेंगे। और गाइस इस फोर्स के पुलिस ऑफिसर के पास बहुत ज्यादा पावर दे दी गई है। ये बिना किसी सर्च वारंट के किसी के भी प्रीमाइसेस को जाकर सर्च कर सकते हैं। जैसे आपको पता होगा इसकी पुलिस जो है वो बिना सर्च वारंट के किसी के भी प्रीमाइसेस को सर्च नहीं कर सकती, राइट। तो ये बात तो आप जानते ही होंगे, राइट। जैसे आपने पिक्चरों में भी देखा होगा कि कोई पुलिस आती है किसी के घर पे, किसी गुंडे के घर पे, तो गुंडा निकल के बोलता है कि तुम्हारे पास सर्च वारंट है क्या, सर्च वारंट लाए हो, फिर वो पुलिस सर्च वारंट दिखाती है, फिर वो सर्च होता है उनका घर, राइट। तो सर्च वारंट की जरूरत होती है। और अरेस्ट वारंट के बारे में भी आप जानते हैं कि बिना अरेस्ट वारंट के पुलिस जो है वो किसी को अरेस्ट नहीं कर सकती। बट यहाँ पर पावर्स हैं इनके पास कि ये बिना किसी सर्च वारंट के या बिना किसी अरेस्ट वारंट के किसी भी व्यक्ति के प्रीमाइसेस को, अ, सर्च कर सकते हैं और किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं। बट हाँ, कोर्ट जो है वो इनसे कॉग्निजेंस ले सकती है कुछ ऑफेंसेस के लिए, बट ये तभी लेगी कोर्ट जब सरकार मंजूरी देगी। जब सरकार की मंजूरी होगी उसके बाद ही अदालत जो है वो इनसे कॉग्निजेंस ले सकती है कुछ ऑफेंसेस में। अब आप बोलोगे कि सर ये तो समझ में आ रहा है कि कोर्ट जो है वो कुछ केसेस जो है वो इनसे ले सकती है कि कुछ केसेस में ये फोर्स जो है वो डील नहीं करेगी, बट कॉग्निजेंस एक्चुअल में होता क्या है ये समझा दो, ये लग रहा होगा आपको। तो देखो आपने सुना भी होगा कई बार कि कॉग्निजेंस ऑफेंस है ये या नॉन कॉग्निजेंस ऑफेंस ये हम लोग को देखने को मिलता है, सुना है ना। तो सिंपल सी चीज होती है गंभीर अपराध। कॉग्निजेंस का मतलब होता है गंभीर अपराध जिसमें तुरंत जो है वो कार्रवाई करती है पुलिस, तुरंत एक्शन लेती है, तो वो चीज होती है कॉग्निजेंस। और कुछ चीज होती है नॉन कॉग्निजेंस वाली, राइट, जो उतने गंभीर अपराध हम लोग को नहीं देखने को मिलते हैं। तो ऐसे ही कुछ अपराध जो होते हैं गंभीर अपराध, सीरियस ऑफेंस जो होते हैं, तो वो जो है वो कोर्ट इनसे ले सकती है इन ऑफिसर से कि वो ऑफिसर जो है वो ऐसे मामलों में डील नहीं करे, वो फिर दूसरी ब्रांच जो होगी पुलिस की या डिपार्टमेंट होगा वो डील करेगा। बट कोर्ट तभी करेगी ये वाली चीज जब सरकार इन्हें मतलब कोर्ट को मंजूरी देगी। तो पिछले 10 सालों से भी ज्यादा समय में बिहार स्टेट जो है वो पूरी की पूरी सेंट्रल फोर्सेस के ऊपर डिपेंड हो गई थी, राइट, पूरी की पूरी, और उनकी डिपेंडेंसी जो है वो बढ़ती जा रही थी। और एक ऑर्गेनाइज्ड आर्म्ड पुलिस फोर्स जो है वो उसकी खुद की होने की बहुत ज्यादा आवश्यकता थी। वो इसलिए भी एक तो उनका जो है वो गवर्नमेंट एक्सपेंस बचेगा और दूसरा बिहार के लोगों को, लोकल्स को और ज्यादा जॉब मिलेगी इस पर्टिकुलर, अ, मतलब फोर्स अगर होगी तो, और उस फोर्स के पास ज्यादा पावर होगी तो, तो ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो रिक्रूट होंगे इस प्रकार से, राइट। बट इस चीज से रिलेटेड यानी कि इस फोर्स से रिलेटेड क्या-क्या इश्यूज और चिंताएं नजर आ रही हैं। तो पहली तो ये एब्सोल्यूट पावर दे रही है पुलिस को कुछ केसेस में, राइट, एब्सोल्यूट पावर कि पुलिस अपनी मनमर्जी के अकॉर्डिंग जो है वो कार्रवाई कर सकती है। दूसरा, सेक्शन 15 इस एक्ट का ये कहता है कि court can not take cognizance if a special armed police officer is involved in a serious crime bearing some exceptions. तो मतलब अगर एक स्पेशल आर्म्ड पुलिस फोर्स जो है, यानी कि उनके जो ऑफिसर जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, वो अगर किसी सीरियस क्राइम के मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, उसमें इन्वॉल्व हैं, तो उनसे ऐसे केसेस जो है वो नहीं लिए जाएं। और गवर्नमेंट ने ये कहा है कि बिल जो है वो सिर्फ कुछ ही सर्टेन एरियाज पर ही एप्लीकेबल होगा, बट कहां पर होगा ये इस बिल में कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है। और ये भी कहा गया है कि लोकेशन जो होंगी वो नोटिफाई की जाएंगी, यानी कि समय समय पर सरकार फिर अपने हिसाब से, अपनी नीड के हिसाब से वो लोकेशन बनाती रहेगी कि कहाँ कहाँ पर एक्ट करेंगी ये special force, special armed force Bihar की, राइट। तो ये वाली चीज़ है जिसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। अब गाइस बात हो रही है electoral bonds के बारे में, तो ना जाने कितनी बार हम लोग electoral bonds को कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। तो electoral bonds क्या होते हैं ये अभी रिसेंट पास्ट में हमने 21 और 22 मार्च को भी देखा था।
तो electoral bonds के बारे में कई बार मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूं, तो इसके बारे में अच्छे से आप जो है वो पढ़कर रखिए, क्योंकि ये जो टॉपिक एक ऐसा है जो कि लगातार रिपीट हो रहा है न्यूज़ में और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, राइट। तो इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ के रखिएगा। अभी बता देता हूँ मैं आपको ये टॉपिक न्यूज़ में क्यों आया था। तो एक पिटीशन लग, लगाई गई थी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास। पेटिशनर डिमांड ये कर रहे थे कि नए electoral bonds जो है वो नहीं बेचे जाएं, यानी कि electoral bonds की बिक्री पर रोक लगाने की जो है वो बात करी थी पेटिशनर ने। तो हालांकि इस पेटिशनर की जो डिमांड है उसको डिसमिस कर दिया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, राइट। और कोर्ट का ये कहना है कि 2017 से मतलब electoral bonds को लेकर अभी तक एक पिटीशन पेंडिंग है, राइट। तो जो है वो आपकी पिटीशन सुनी नहीं जाएगी, वो पिटीशन अभी पेंडिंग है, वो चल रही है, और बाकी अभी किसी भी प्रकार से जो electoral bonds की सेल पर रोक नहीं लगाई जाएगी। फिर पेटिशनर ने ये चीज़ कही कि चलो रोक नहीं लगा रहे हो तो कोई बात नहीं, एक काम करो, जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं उनको पब्लिक ऑफिस बना दिया जाए, मतलब कि उन्हें राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत जो है वो लाया जाए, जिससे कि जो पॉलिटिकल पार्टीज के पास कितने पैसे आ रहे हैं, राइट, कितना वो खर्चा कर रहे हैं, कितनी उनकी इनकम है, वो सब चीज़ें जो है वो डिस्क्लोज की जा सके। तो ये चीज़ें आप देखो आगे चल के क्या होता है। बाकी आपको इस टॉपिक के अंदर electoral bonds क्या होते हैं ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। और पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। अब हम लोग पेपर थ्री को कवर कर रहे हैं। अब गाइस बात हो रही है Central Scrutiny Centre के बारे में। तो ये एक इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का, राइट। तो ये फोकस कर रहे हैं कि जो भी यूजर्स अपनी फाइलिंग करते हैं, एनुअल फाइलिंग करते हैं, तो उनकी जो एप्लीकेशन होती है उसको प्रॉपर तरीके से उसकी जांच करने के लिए ये सेंटर बनाने की इन्होंने बात करी। मतलब कि ये जो सेंटर जो होगा ये इसका मेन फोकस होगा कि जो भी कंपनीज अपनी एप्लीकेशन फाइल करती हैं उनको ध्यान से देखना। आपको पता होगा शायद कि कंपनी सेक्रेटरीज वगैरह होती हैं कंपनीज के अंदर, राइट, और कंपनी लॉज वगैरह को देखते हैं। तो हर हर साल जो है वो कंपनीज को एनुअल फाइलिंग जो है वो करनी होती है, राइट। तो उसमें कंपनीज के डेटाज, कंपनी के रिकॉर्ड्स वगैरह पूरे मेंशन रहते हैं। तो ये बेसिकली एक सेंटर है जो कि कंपनीज की जो भी एप्लीकेशन आती है उसको प्रॉपर तरीके से देखेगा कि कहीं किसी डेटा के साथ छेड़खानी तो नहीं हुई है या प्रॉपर इंफॉर्मेशन जो मांगी गई थी वो दी है कि नहीं दी है, बस ये वाली चीज़ है इसमें, राइट। तो ये बेसिकली स्क्रूटनी पर्पस के लिए कि जो भी फाइलिंग्स जो प्रोवाइड की जाती है कंपनीज के द्वारा वो स्ट्रेट थ्रू प्रोसेसेस के थ्रू उसकी स्क्रूटनी होगी, उसकी जांच होगी, डेटा क्वालिटी को आइडेंटिफाई किया जाएगा या उससे रिलेटेड जो इश्यूज हैं, रेगुलरिटीज हैं, उनको देखा जाएगा, राइट। और ये सब चीज़ें जो है वो रजिस्ट्रार जो होते हैं कंपनीज के तो उनको दी जाएगी, राइट, जिससे कि वो करेक्टिव स्टेप्स जो है वो ले सकें ऑथेंटिसिटी को रिस्टोर करने के लिए, यानी कि जो डेटा है वो ऑथेंटिक है कि नहीं है उसकी प्रॉपर तरीके से रजिस्ट्रार जो है वो कंपनी के वो जांच कर सकें, एक बार में देख सकें उसको प्रॉपर तरीके से। यानी कि उनके पास बेसिकली रजिस्ट्रार के पास जो जो डायरेक्टली कंपनीज जो फाइलिंग करती हैं वो ना आए, बल्कि उसके बीच में एक ऐसा सेंटर हो जो कि जो भी कंपनी जो अपनी एनुअल फाइलिंग दे रही है उसकी जांच करने के बाद जो है वो रजिस्ट्रार जो है कंपनीज के उन तक जो है वो पूरी चीज पहुंचे, राइट, यानी कि पूरा डेटा पहुंचे, जिससे कि वो डेटा जो है वो प्रॉपरली चेक करके उनके पास पहुंचा और फिर उनको जो है वो सिर्फ जनरली एक बार देखना है और फिर फैसला लेना है कि कंपनी ने जो फाइलिंग की है वो प्रॉपर है कि नहीं है, राइट। तो ये वाली चीज़ होती है इस प्रकार से। तो ये चीज़ है जिसके बारे में आप लोग को थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, यानी कि सिस्टम को और बेहतर बनाने के लिए और प्रॉपर तरीके से डेटा जो है वो ऑथेंटिक रहे, इसके लिए ये Central Scrutiny Centre जो है वो लाने की बात करी है कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री ने। तो ये उनका एक इनिशिएटिव है। गाइज अब बात करेंगे state welfare boards for building and other construction workers के बारे में। नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि जो भी वर्कर जो है वो बिल्डिंग वगैरह बनाते हैं, दूसरी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं, तो उनके लिए ये स्टेट वेलफेयर बोर्ड है, यानी कि उनके वेलफेयर के लिए काम करने वाला ये बोर्ड है। यानी कि इस बोर्ड का काम क्या होता है, आपके नाम से ही समझ में मतलब इस नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए आपको कि इस बोर्ड का काम ये होता है कि कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए वेरियस स्कीम्स लेकर आना, वेरियस पॉलिसीज तैयार करना, जिससे कि उनका जीवन बेहतर हो सके, जो वो काम करते हैं, राइट, तो उसमें उनको सहायता मिल सके, राइट, थोड़ी सी। तो उनको बेसिकली वेलफेयर के लिए, उनके वेलफेयर के लिए बोर्ड काम करता है। तो केंद्र ने अभी ऑर्डर दिया है इस बोर्ड को कि ये बोर्ड हाउस होल्ड और दूसरे आर्टिकल्स इन वर्कर्स को डिस्ट्रीब्यूट ना करें। इसका मतलब क्या हुआ कि इन वर्कर्स को आप स्कीम्स वगैरह के थ्रू या वेरियस पॉलिसीज के थ्रू इनको कुछ सामान वगैरह मत दो, उसकी बजाय इनके बैंक अकाउंट में इनको पैसे ट्रांसफर कर दो, जिससे उनको और ज्यादा सहायता मिलेगी। यानी कि अगर इन वर्कर्स का वेलफेयर ही करना है तो डायरेक्टली इनके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर दिए जाए, तो वो अपनी अपनी जरूरत के हिसाब से, अपनी इच्छा के हिसाब से जो उन्हें चाहिए वो खरीद सकें, राइट। और आपको बता दें कि ये बोर्ड जो वेलफेयर का काम करती है, तो ऑब्वियस ही बात है कि जो पैसा लगता है उसमें, तो ये पैसा कहाँ से आता है, इसकी फंडिंग कहाँ से आती है, तो इसकी फंडिंग की जाती है सेस के थ्रू, राइट। सेस क्या होता है आपको याद आ रहा होगा, कल भी हमने सेस के बारे में थोड़ी सी चर्चा करी थी, अभी प्रॉपर डेफिनेशन भी बता दूंगा अभी थोड़ी देर बाद। तो जो सेस कलेक्ट किया जाता है कंस्ट्रक्शन पे, राइट, यानी कि कंस्ट्रक्शन के ऊपर जो टैक्स लगता है उस पर जो सेस जो कलेक्ट किया जाता है, मतलब कि सरकार के पास जो ये पैसा आता है सेस के माध्यम से, तो ये पैसे जो होता है उसी से ये बोर्ड जो है वो वेरियस वेलफेयर स्कीम्स वगैरह, पॉलिसीज वगैरह बनाता है और उस पर जो पैसा लगता है वो इसी सेस के थ्रू लगाया जाता है, यानी कि इसी सेस से निकालकर, इसी सेस के फंड से निकालकर पैसा लगाया जाता है। समझ रहे हो बातों को? तो ये चीज़ यहाँ पर बताई। थोड़ी सी बात कर लेते हैं इन वर्कर्स के बारे में। तो आप सभी जानते हैं इस कंस्ट्रक्शन के जो वर्कर्स होते हैं वो हमारा जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स हैं हमारे इंडिया में, उससे भी काफी कमजोर वर्ग है ये, काफी कमजोर वर्ग है, सबसे कमजोर वर्ग, राइट। क्योंकि बात सिर्फ इतनी सी है कि जब तक हाथ पैर चलेंगे, आप खुद ही समझदार हो, समझते भी हो उस चीज को कि इन वर्कर्स के लिए एक ही चीज होती है, इनका कोई फ्यूचर वगैरह सिक्योर नहीं होता। जब तक हाथ पैर काम कर रहे हैं, जब तक हाथ पैर चल रहे हैं, जब तक शरीर स्वस्थ है, तब तक पैसा मिलेगा। जिस दिन हाथ पैर काम करना बंद कर गए तो ऑब्वियस सी बात है कहाँ से गिट्टी उठा पाएंगे, कहाँ से रेती उठा पाएंगे, कहाँ से प्लास्टर लगा पाएंगे, कहाँ पेंट कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे ना।
तो जब तक हाथ पैर सलामत है, सही है, या जब तक बीमार नहीं है तब तक पैसा मिलेगा। जिस दिन बीमार हुए सब बंद, आय बंद, इनकम बंद, राइट। तो ऐसी ऐसी चीज़ हो जाती है इनके साथ, राइट। यानी कि इनकी लाइफ जो होती है वो काफ़ी परेशानी वाली होती है इन वर्कर्स की, और बहुत खतरनाक सिचुएशन में, कंडीशन में ये रहते हैं, काम करते हैं। आप सभी लोग वाकिफ हैं, ऊपर हाइट हाइट पे चढ़ जाते हैं और कई बार तो इन लोगों की मौत भी हो जाती है, राइट। और इनमें से ज़्यादातर लोग, मैक्सिमम लोग माइग्रेंट लेबर्स होते हैं, अपने घर को छोड़कर दूर किसी स्टेट में या सिटी में रहकर जो है वो कमाते हैं, काम करते हैं, और हमारी नेशन बिल्डिंग की प्रोसेस में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले करते हैं। बट बावजूद उसके काफी पिछड़ा वर्ग है ये, राइट। तो इनके वेलफेयर के लिए एक कानून है, building and other construction workers act 1996। ये कानून लागू किया गया है कि इनकी एम्प्लॉयमेंट और जो कंडीशन ऑफ सर्विस है इन वर्कर्स की, उसको रेगुलेट करने के लिए और इनको सेफ्टी, हेल्थ और वेलफेयर मेजर्स इनके लिए लाए जाएं, इसके लिए ये कानून बनाया गया। इस कानून के तहत state government state welfare board के थ्रू फ्रेम करे, इंप्लीमेंट करे कुछ वेलफेयर स्कीम्स को इन कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए, और इस स्कीम में जो पैसा खर्चा जाएगा उसके लिए जो फंडिंग होगी वो कंस्ट्रक्शन की जो कॉस्ट होती है उस पर एक परसेंट सेस लगेगी, उससे ये फंडिंग होगी, राइट। और ये आपको पता है कि सेस जो है वो स्टेट गवर्नमेंट कलेक्ट करती है। तो सेस होता क्या है? तो सेस टैक्सेबल पे लगता है, यानी कि टैक्स पेबल पे लगता है, नॉट ऑन टैक्सेबल इनकम। आसान भाषा में जैसे कि एक हजार रुपए जो है वो एक हजार रुपए पर मान लेता हूं मैं बारह परसेंट, यानी कि एक सौ बीस रुपए जो है वो टैक्स लगा, ठीक है, एक हजार रुपए के ऊपर। तो सेस जो लगेगा ना वो इसके ऊपर लगेगा, राइट। किसके ऊपर? एक सौ बीस पर। तो ऐसी चीज होती है कि cess is levied on tax payable, जो टैक्स पे किया जा रहा है उस पर लगता है, not on taxable income. Taxable income पे नहीं लगता। In the sense for the tax payer it is equivalent to a surcharge on tax, यानी कि टैक्स ऑन टैक्स के बराबर ये एक प्रकार से हम लोग को देखने को मिलता है। और cess can be levied on both direct and indirect tax, तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स दोनों पे ही लग सकता है सेस। और रेवेन्यू जो इस पर आती है, यानी कि जो पैसा इससे कलेक्ट होता है, राइट, वो इनकम टैक्स के थ्रू, कॉर्पोरेशन टैक्स के थ्रू, इनडायरेक्ट टैक्स के थ्रू होता है, और वो वेरियस पर्पस के लिए एलोकेट किया जाता है और स्पेसिफिक पर्पस के लिए। जब भी, भी सेस लगाया जाएगा तो आप देखिएगा कई सारे सेस में, जैसे आपने कभी नोटिस किया होगा एजुकेशन सेस रहता है, मतलब कि उससे जो पैसा कलेक्ट होगा वो सिर्फ एजुकेशन पे लगेगा, उससे बाहर और कहीं नहीं लगेगा। तो वैसे ही इस प्रकार के कंस्ट्रक्शन सेस भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। और बताया जाता है कि जितने भी टैक्सेस और सेसेस जो हैं वो डायरेक्टली कहां पर जाते हैं, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पे जाते हैं, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक अकाउंट है, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में आप लोग को एक जानकारी होनी चाहिए, आइडिया होना चाहिए इस टॉपिक से रिलेटेड। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमें देखने को मिला है।
अब बात हो रही है Tiger Relocation Project, नाम से समझ में आ जाना चाहिए, टाइगर को रीलोकेट किया जा रहा है, एक जगह से हटाकर टाइगर को दूसरी जगह लाया जा रहा है। तो ये चीज देख लेते हैं। तो इंडिया का पहला इंटर स्टेट टाइगर ट्रांसलोकेशन हम लोग को देखने को मिल रहा है, यानी कि एक स्टेट से दूसरी स्टेट पे टाइगर लाया जा रहा है, राइट। और ये जो प्रोजेक्ट है ये 2018 में शुरू हुआ था, जब दो बड़े टाइगर, मेल जिसका नाम महावीर था, ये कान्हा टाइगर रिजर्व से लाया गया था, और फीमेल जिसका नाम सुंदरी था, राइट, टाइग्रेस, ये बांधवगढ़ जो मध्य प्रदेश में है वहां से लाई गई थी। तो याद रखना कान्हा टाइगर रिजर्व कहां पर है और बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कहां पर है, तो वो मध्य प्रदेश में हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो इसको कहां पर ट्रांसलोकेट किया गया? इसको सतकोसिया टाइगर रिजर्व जो ओडिशा में है वहां पर ट्रांसलोकेट किया गया। तो यानी कि मध्य प्रदेश से टाइगर ओडिशा में गया, तो ओडिशा में ये कौन सा टाइगर रिजर्व है? सतकोसिया। क्वेश्चन आएगा सतकोसिया टाइगर रिजर्व कहाँ है, कान्हा टाइगर रिजर्व कहाँ है, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ है, तो आपको इसका आंसर पता होना चाहिए, ठीक है। मतलब बांधवगढ़ और कान्हा मध्य प्रदेश, सतकोसिया ओडिशा। देखो इसकी रिलोकेशन की आवश्यकता क्या है, क्यों टाइगर को एक स्टेट से निकालकर दूसरी स्टेट ले जाया जा रहा है, क्यों आवश्यकता है? तो देखो दो इसके पर्पस होते हैं। एक तो कई बार ऐसा होता है कि टाइगर की एक क्षेत्र में पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, अधिक है, ठीक है, यानी कि ठीक ठाक आबादी है उसकी, राइट, बट फिर भी उसको हटाकर दूसरी जगह ले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर उन टाइगर्स के रहने के कारण काफी सारे डिस्प्यूट्स हो रहे हैं, टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स हो रहे हैं, उसको रिड्यूस करने के लिए। और दूसरा ऐसा होता है कि एक जगह पर टाइगर की पॉपुलेशन जो है वो कम होती जा रही है काफी सारे कारण के चलते, तो उनको फिर मतलब री इंट्रोड्यूस करना है। तो ये दो वजहें होती हैं रीलोकेशन की। और अभी ये टॉपिक न्यूज में क्यों था? क्योंकि रिसेंटली टाइग्रेस सुंदरी जो कि वापस एमपी लाई गई, मैंने आपको बताया था ना, ये टाइगर सुंदरी को जो है वो बांधवगढ़ से लेकर गया था, लेकर गए थे मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ से ओडिशा लेकर गए थे, अभी इसको वापस ले आया गया, राइट। क्यों ले आया गया? क्योंकि काफी ज्यादा प्रोटेस्ट जो है वो विलेजर्स ने कर दिया, राइट, जो इस रिजर्व के हम लोग को देखने को मिले थे। तो सुंदरी बाघिनी को मध्य प्रदेश वापस भेज दिया गया है। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के किनारों पर रहने वाले ग्रामीणों द्वारा भारी विरोध के कारण यह निर्णय लिया गया है। और सटको, ये हालांकि इतनी चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, न्यूज में क्यों आई। बाकी सतकोसिया टाइगर रिजर्व जो है वो क्या है, क्यों इसे चुना गया, तो ये रिजर्व ओडिशा में लोकेटेड है, राइट। और सतकोसिया फॉल्स जो है वो इस रिजर्व के अंदर आता है। और there is a potential for increasing tiger population, तो टाइगर पॉपुलेशन को बढ़ाने का इस पर्टिकुलर जगह पर, इस रिजर्व पर पोटेंशियल है। और इसको टाइगर रिजर्व 2007 में डिक्लेयर किया गया था। सतकोसिया में 12 टाइगर हम लोग को देखने को मिलते थे, और अब आज की डेट में 2018 में इन टाइगर्स जो थे वो 12 से 2 हो गए, यानी कि बहुत तेजी से इन बाघों की संख्या जो थी, जो 12 थी, जो घटकर 2 ही रह गई मात्र। और पर्पस जो रीलोकेशन का है वो ये है कि दोबारा से इस क्षेत्र पर टाइगर को रीपॉपुलेट करना है, यानी कि दोबारा से लेकर आना टाइगर्स को, राइट। अब देखिए बताया जा रहा है कि क्यों केंद्र चाह रही है कि क्रिप्टो करेंसी किसके पास कितनी है, उसकी होल्डिंग कितनी है, ये मैंडेटरी कर दिया जाए कि उसको डिस्क्लोज करना है आरओसी फाइलिंग्स के दौरान। तो इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। द कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया है कि कंपनीज को डिस्क्लोज करना होगा अगर किसी भी कंपनी के पास को, कोई भी कितने भी मात्रा में क्रिप्टो करेंसी हो या फिर वो डील करती हो क्रिप्टो करेंसी में या वर्चुअल करेंसी में, राइट। अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जब भी, भी वो यानी कि रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को फाइल करेंगे अपने स्टेटमेंट, मैंने आपको बताया था ना एनुअल फाइलिंग, तो जब भी, भी रजिस्ट्रार जो होते हैं कंपनीज की उनके पास जब एनुअल फाइलिंग आती है तो उस दौरान उन कंपनीज को अपने रिकॉर्ड्स में क्रिप्टो करेंसी अगर उनके पास है या फिर उसमें डील कर रहे हैं वो, तो वो भी मेंशन करना होगा। और इससे क्या मतलब है, यानी कि ये क्या चीज दर्शाता है, तो ये एक मेजर स्टेप हम लोग को देखने को मिल रहा है जहां पर क्रिप्टो एसेट्स को रेगुलेट करने के ऊपर कदम उठाए जा रहे हैं इंडिया के अंदर, राइट, कि ट्रांसपेरेंसी लाई जाए रिपोर्टिंग और फाइलिंग में क्रिप्टो इन्वेस्टमेंट पर, क्योंकि आपको पता होगा इसकी काफी सारी कंपनीज करोड़ों में क्रिप्टो करेंसी में आज की डेट में इन्वेस्ट कर रही हैं। और आज की डेट में नहीं, दो तीन साल से ऐसा बढ़ गया है कि लगातार काफी सारी कंपनीज क्रिप्टो करेंसी में डील भी कर रही हैं और इन्वेस्ट भी कर रही हैं, राइट। और गवर्नमेंट जो है वो ऑब्वियस ही बात है, गवर्नमेंट ने बैन कर ही दिया था क्रिप्टो करेंसी को, आप सभी लोग इसके बारे में जानते हैं। बट हाँ, हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, हालांकि आरबीआई ने तो क्लियरली बोल दिया था कि वो क्रिप्टो करेंसी बैन कर रहे हैं, बट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अभी इस चीज को स्टे किया हुआ है, यानी कि क्रिप्टो करेंसी यूज करने पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी एक स्टेटमेंट दिया था, राइट। और इवन सरकार से ही बोला था कि सरकार भी क्रिप्टो करेंसी जो है वो अपनी खुद की बनाए लेकर आए। हमने चर्चा करी इसके बारे में, आपको शायद याद हो तो। क्रिप्टो करेंसी क्या है? बिटकॉइंस, राइट, इथीरियम, ये सब क्या है? क्रिप्टो करेंसीज हम लोग को देखने को मिलती है, राइट, डिजिटल करेंसी मतलब। और इसकी एन्क्रिप्शन के लिए जानी जाती है, मतलब कि इसमें पैसा जो है, इसके बारे में हालांकि मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है आप लोग को, अगर आप रेगुलर व्यूअर्स हैं तो आप अपनी मैगजीन से रिवाइज करिएगा और एक बार बता दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिख कर, यानी कि डेट डाल दीजिएगा कि किस डेट पे मैंने ये पूरा टॉपिक डिटेल में कवर कराया था, या फिर एक काम कीजिएगा टेलीग्राम पर वाली लिंक जो है वो पोस्ट कर दीजिएगा अपने चैनल की, ठीक है, current affairs by Kamlaksh Jha की। और अगर पुराने अगर मैंने कहीं पर पढ़ाया हुआ है तो भी आप उसके डेट बस डाल दीजिएगा, ठीक है, और बाकी कमेंट बॉक्स पे डेट बस डालिएगा। चलो एनीवेज, ये क्रिप्टो करेंसी के बारे में ऑलरेडी आप जानती हैं गाइस। तो आज की डेट में क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करने के ऊपर एक कदम जो है वो उठा लिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के द्वारा। तो ये एक यानी कि कुल मिलाकर कहीं ना कहीं अब हम लोग एक्शंस ले रहे हैं कि हम लोग जो है वो क्रिप्टो करेंसी या डिजिटल करेंसी या वर्चुअल करेंसी की तरफ आगे बढ़ेंगे, इस पर काम करेंगे, राइट। तो देखिए आगे चल के आपको देखेंगे और भी ज़्यादा इस प्रकार की न्यूज़ क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड, मतलब कि इसको ऑफिशियली जो है वो हम लोग लेकर आएंगे। अब देखिए, क्योंकि मिनिस्ट्री, कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री ने ये कदम उठा लिया है, तो अब देखिएगा इंडिया जो है वो लीगल, लीगल कर देगा क्रिप्टो करेंसी और उसकी खुद की क्रिप्टो करेंसी इंडिया की बहुत जल्दी आएगी, राइट। कंफर्म है ये वाली बात, आने वाले कुछ महीने भी हो सकते हैं, कुछ साल भी हो सकते हैं, देखिएगा लॉन्च होगी। आगे की बात करते हैं एनआईएसएआर। एनआईएसएआर क्या है? तो ये ज्वाइंट अर्थ ऑब्जर्विंग मिशन हम लोग को नासा और इसरो का देखने को मिल रहा है। Point to be noted, very important.
नासा और इसरो का जॉइंट अर्थ ऑब्जर्विंग मिशन है ये, राइट, NISAR। तो इस पर हम लोग थोड़ी चर्चा करेंगे, राइट। तो कोलैबोरेट करके ये जो है वो सैटेलाइट बना रहे हैं जिसका नाम है NISAR। तो एक चीज मिली हमें, NISAR क्या है? ये एक सैटेलाइट है, अर्थ ऑब्जर्विंग सैटेलाइट। NISAR के बारे में बात करें तो ये सैटेलाइट 2022 में लॉन्च होगी सतीश धवन स्पेस सेंटर जो श्रीहरिकोटा में है, तो वहां से लॉन्च की जाएगी और नियर पोलर ऑर्बिट पर ये छोड़ दी जाएगी सैटेलाइट। ये पूरे ग्लोब को स्कैन करेगी हर 12 दिन में, पूरे ग्लोब्स की पिक्चर निकालेगी, इमेजेस निकालेगी हर 12 दिन में। 3 साल का ये मिशन होगा। इसमें धरती का land, ice sheets, sea ice, इसकी पूरी प्रॉपर पिक्चर, पूरा प्रॉपर डेटा जो है वो तैयार किया जाएगा, राइट। तो ये चीज इसकी हम लोग को देखने को मिलेगी। तो मैपिंग से रिलेटेड ये सैटेलाइट है। और इसके अलावा ये सैटेलाइट क्या करेगी गाइस, तो मान के चलो आप कि हमारी धरती का जो सरफेस है अगर उसमें थोड़ा सा भी मूवमेंट हो रहा हो, मतलब कि एक टेनिस कोर्ट का आधा एरिया को आप ले लो, हाफ ऑफ टेनिस कोर्ट का एरिया ले लो आप, तो उसको देखेगी कि उसमें कितना मूवमेंट हुआ है। एज स्मॉल एज 0.4 इंचेस का भी अगर उसमें मूवमेंट हुआ होगा तो उसको ये रिकॉर्ड करेगी, राइट। तो ये मूवमेंट को डिटेक्ट करेगी, क्योंकि देखो आप लोग ने ज्योग्राफी पढ़ी हुई है, आप लोग इस बात से बहुत अच्छे से वाकिफ हैं, आपने प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरीज के बारे में पढ़ा हुआ है, नहीं पढ़ा तो आपको पढ़ना ही है। तो हमारी जो धरती है वो मूव करती है, राइट, धीरे धीरे करके मूव करती है। जो हमारा जो लैंड मास जो हमें देखने को मिलता है, कॉन्टिनेंट्स है, वो मूव कर रहा है आज की डेट में बहुत ही धीरे। और इवन जैसे आपको पता भी होगा जो पहाड़ है, माउंट एवरेस्ट है इवन, तो वो भी, उसकी भी ऊंचाई बढ़ रही है क्योंकि प्लेट टेक्टोनिक्स की थ्योरी यहाँ पर एप्लीकेबल होती है, राइट। तो ये चीज आपको पता है। तो ऐसा धरती का जो प्लैनेट का जो सरफेस है उसको में भी अगर कुछ मूवमेंट हो रहा होगा तो उसको ये डिटेक्ट करेगी। और नासा क्या क्या चीजें प्रोवाइड कराएगी, तो सैटेलाइट में एक रडार प्रोवाइड कराएगी, high rate communication subsystem for science data, GPS receiver, payload data subsystem provide कराएगी। इसरो क्या प्रोवाइड कराएगी, spacecraft bus, second type of radar जिसको एस बैंड रडार कहा जा रहा है, राइट, लॉन्च व्हीकल और लॉन्च व्हीकल या लॉन्च सर्विसेज से एसोसिएटेड जो भी चीजें हैं, जो भी सर्विसेज हैं, तो वो चीज ये प्रोवाइड कराएगी इसरो। और निसार जो है गाइस, इस, इसमें बताया जा रहा है कि लार्जेस्ट रिफ्लेक्टर एंटीना जो कि अभी तक नासा ने लॉन्च किया है वो इसमें होने वाला है, यानी कि सबसे बड़ा नासा का रिफ्लेक्टर एंटीना इसमें होगा। और इसके प्राइमरी गोल्स में ये सब चीजें होंगी कि जो भी चेंजेस धरती के सरफेस में हो रहा है उसको ये ट्रैक करेगी, वार्निंग साइंस को स्पॉट करेगी, कहीं पर भी वॉल्केनिक इरप्शन हो रहा है तो उसकी जानकारी दे देगी, मॉनिटर करेगी ग्राउंड वाटर सप्लाईज को, ट्रैक करेगी कि आइस शीट जो है वो किस तरीके से मेल्ट हो रही है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग की भी इंफॉर्मेशन ये प्रोवाइड कराएगी। सिंथेटिक अपार्चर रडार की बात करें तो नाम जो है निसार, वो किस चीज का शॉर्ट फॉर्म है, तो NASA ISRO SAR, synthetic aperture radar का ये फुल फॉर्म है निसार। तो याद रखना फुल फॉर्म आ सकता है, नासा इसरो सार।
एन आई यानी कि नासा और इसरो, एस ए आर यानी कि सिंथेटिक अपार्चर रेडार, ठीक है। तो ये चीज की हमें देखने को मिलती है। तो सार जो है वो है सिंथेटिक अपार्चर रेडार, और नासा जो है वो इस चीज का उपयोग करेगी, इस सार का, धरती के सरफेस में क्या चेंजेस आ रहे हैं उसको चेक करने के लिए, राइट। और एसेंशियली सार जो है वो एक प्रकार की टेक्निक है जो कि हाई रेजोल्यूशन इमेजेस निकालती है, प्रोड्यूस करती है, और बहुत ही सटीकता से। और रडार जो है ये इवन मतलब ये वाला जो रडार होता है, भले ही कितने भी बादल हो, कितनी भी डार्कनेस हो, ये रडार जो है वो प्रॉपर सटीकता से काम करता है। ये प्रॉपर डे और नाइट या किसी भी वेदर हो, किसी भी प्रकार का तूफान हो, कोई भी वेदर हो, प्रॉपर एक्यूरेट डेटा निकाल कर देता है, प्रॉपर इमेजेस निकाल कर देता है। तो ये इसकी सिंथेटिक एपर्चर रडार की खासियत हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रखना। नासा और इसरो का जॉइंट मिशन है और मिशन का मेन फोकस है ये धरती को ऑब्जर्व करना। अर्थ ऑब्जर्विंग सैटेलाइट इन्होंने छोड़ी है, उसका ये मिशन है। 2022 में मतलब ये छोड़ेंगे, इस पर ये काम कर रहे हैं, ठीक है। और ये था आपका लास्ट टॉपिक। तुरंत लाइक का बटन हिट कर दीजिएगा, शेयर गाइस जरूर कीजिएगा लेक्चर को। और बाकी आपका जो होमवर्क है, आपको तीन डिफरेंसेस बताने हैं आरटीपीसीआर और एंटीबॉडी टेस्ट में। ये दोनों चीज मैंने कवर कराई हुई है, आरटीपीसीआर और एंटीबॉडी टेस्ट में तीन डिफरेंस क्या होते हैं, यानी कि इन दोनों में क्या तीन डिफरेंस है वो आप पढ़िएगा, इससे रिलेटेड नोट्स बनाइएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा होमवर्क आपने कंप्लीट कर लिया। और पेपर पे बनाइएगा और पेपर की फोटो को खींच के क्या आपने डिफरेंस लिखे हैं उसको आप टेलीग्राम का अपना एक डिस्कशन ग्रुप है वहां पर सेंड कर दीजिएगा। तो ये आपके लिए आज का होमवर्क है, राइट। और बाकी UPSC 2021 में आप अपीयर हो रहे हो तो हाईली रिकमेंडेड इस टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन करो जो लॉन्च करी है आपके लिए। 15 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है, इसमें 10 फुल लेंथ टेस्ट है, डिटेल सोल्यूशन हर एक टेस्ट का और हर एक टेस्ट 100-100 क्वेश्चन का है। बाइलिंगुअल टेस्ट है, इंग्लिश हिंदी दोनों में है। खास बात यह है कि आपको डेली टारगेट्स दिया जा रहा है जिससे कि आप 27 जून से पहले पहले अपना पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट कर डालें। तो ये आपके लिए सीरीज चल रही है, ज्वाइन नहीं करी अभी तक तो ज्वाइन कीजिए। सी सेट का हिस्ट्री का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, सोशियोलॉजी ऑप्शन अगर आपका है तो आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। PDF paid package current affairs का अगर आपको ज्वाइन करना है तो मात्र हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ की फीस में आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको डेली लेक्चर्स जो आप देखते हैं उसकी पीडीएफ आपको मिलेगी, आपको हैंड आउट नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, आपको वीकली कंपाइलेशन प्रोवाइड किया जाएगा पीडीएफ का रिवीजन के लिए, और आपको मंथली मैगजीन दी जाएगी। एक ऑफर भी चल रहा है, ऑफर ले सकते हैं। और बाकी अगर आपको सिर्फ current affairs के प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चन चाहिए तो वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है, राइट। और कोई भी समस्या आती है कोर्स वगैरह को ज्वाइन करने में या कुछ और पूछना है तो nine seven one three two eight two eight three eight मेरा नंबर अपने फ़ोन पे सेव कर लो और आप मुझे इस पे व्हाट्सएप के थ्रू या टेलीग्राम के थ्रू आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। और कोई भी आप कोर्स ज्वाइन कर, करते हो तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको ऐड कर लिया जाएगा। तो चलो अब मैं मिलूंगा आपसे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.